हेलो दोस्तों आपका स्वागत है डी के अमेजिंग नॉलज़ पर आज का टॉपिक है पहाडों की रानी मसूरी के बारे में मजेदार और रोचकत थ्य और कुछ हनोखी जानकारिया अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और विडियो को लाइक करें तो शुरु करते हैं एक मसूरी का नाम तो आपने सुना ही होगा में प्रसधी मसूरी अपनी खुबसूरती और मनमोहक नजारों के जानी जाती है मूसरी के नाम के पीछे यह कहानी आप नहीं जानते होंगे दो कहते हैं मसूरी को अठारा सो सदी में कैप्टन यंग ने अपने एक साथ ही मिस्टर शोर के साथ इसे खोजा था उन्होंने इसे छुटी के माकूल जगह समझा और डेरा जमा था इसके बाद उन्होंने देखा यहां पर मसूर के पेड़ बहुतायत में खै इसके बाद उन्होंने ही यहां का नाम मसूरी दे मसूरी की खूबसूरती से इतना प्यार था की उन्होंने इस हिल स्टेशन पर अपना घर बना लिया था 3. मसूरी में घूमने के कई सुन्दर जगह है, के शौकीनों के भी परफेक्ट जगह है, यहां का सबसे सटीक प्वाइंट है, गन, कहा जाता है, आजादी से पहले इस पहाडी के उपर रखी, तोप से रोजाना, दोपहर के वक्त, गोली चलाई जाती थी, लोग अपनी थे, इसके कारण ही, इसका नाम पड़ा, 4. हमेशा से मसूरी, भारत के लोगों के लिए, सबसे पसंदीदा परियटन स्थल रहा है, उत्तराखंट की राजधानी, देहरादून से मसूरी, 34 किलोमीटर दूर होने की वजह से, लोग देहरादून घूमने के, साथ साथ मसूरी का एक चकर जरूर लगा कर आते हैं, 5. मसूरी में सचन तेंदूलकर का पसंदीदा हॉलिडे डेस्टिनेशन है, एक बार सचन तेंदूलकर और उनके विजनिस पार्टन, संजे नारंग ने, जब यहां अपनी प्रॉपटी पर रिजोट बनाने का निर्मान शुरू किया, तो उनके इस कार्य को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, DRDO के नियमों के उलंगहन की वजह से इसे तोर दिया गया, 6. सन 1969 में, जब 23 वर्षिय तिब्बती आध्यात्मिक नेता, डलाई लामा को जीन द्वारा तिब्बत पर कबज़ा करने और उपनिवेश बनाने के का निकाल दिया गया था, वे तिब्बती निर्वासित सरकार की स्थापना के लिए मसूरी आये थे, तो मसूरी दलाई लामा का पहला घर था, इसके बाद उनका तबादला हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में कर दिया गया, 10. मसूरी नहरू परिवार के पसंदीदा पर्यटन स्थलों में से, एक था, जो सन 1920 से 1940 के दशक के दोरान, वो इस जगह पर घूमने के लिए अकसर आते रहते थे, वे आली शान सेवोय होटल में ठेहरा करते थे, इसके अलावा नहरू की बहन, विजय लक्ष्मी पंडित का घर, शांत दून घाटी में स्थित है, साथ, भले ही इस हिल स्टेशन को, अंग्रेजों ने बसाया हो, लेकिन इसका नाम, एकदम स्वदेशी है, ये नाम, जाडी मसूर से, लिया गया है, दरसल, ये जाडी मसूरी में, सबसे ज्यादा पाई जाती थी, आज भी लोग मसू स क्स्व काई स्टारि बुलाते हैं, आज, क्या आप जानते हैं, मसूरी में, वुट स्टॉक स्कूल भारत के सबसे महंगे स्कूलों में से एक है, सै शिकशा स्कूल, लंढ़ों में स्थित है, जो एशिया के सबसे पुराने Presidencial स्कूल में, आता है, सिक्स्थ क्लास के लिए यहां वार्शिक फीस 16,07,000 रुपे हैं कक्षा बारा के लिए वार्शिक फीस 18,03,000 रुपे हैं वुडस्टॉक स्कूल में भारतिय, कोरियाई, आस्ट्रेलियाई, अमेरिकी, जर्मन सहेत, 26 से अधेक राश्ट्रियताएं हैं ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे और विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद